प्राइवेट स्कूल वालों को डर कोई रहा नहीं, धड़ल्ले से वो अपना काम कर रहे हैं। अब डीसी मैम ने एक नंबर निकाला है कि उस नंबर पे कॉल करिए, शिकायत दर्ज कराइए। अब कितनों ने शिकायत दर्ज कराई और कितने की शिकायतों पे कार्रवाई हुई, अभी तक हमें ग्राउंड पे तो कुछ दिखा नहीं है। तो सरकारी स्कूलों को आप देखते हो, लेकिन बातें बड़ी बड़ी करते हैं, डींगे बहुत बहुत मारते हैं। मैं जब दिल्ली में इनका भाषण सुनता हूँ तो ऐसा लगता है कि सरकारी स्कूल तो आप सोच ही नहीं सकते। आप स्मार्ट सिटी की बात करते हो, मानो कि जम्मू में जैसे बुलेट ट्रेन चल पड़ी हो।
जम्मू कश्मीर में प्राइवेट स्कूल्स की धांधली इस प्रकार से चल रही है कि पेरेंट्स परेशान हैं, स्टूडेंट्स परेशान हैं और जितने भी लोग इस वक्त धरना प्रदर्शन पे बैठे हैं, चाहे जम्मू की बात हो, कश्मीर की बात हो, कहीं ना कहीं सुनवाई तो हो रही है, लेकिन क्या है आम जनता की राय, वो हमारे साथ डिस्कस करने के लिए मौजूद हैं Satveer Singh Manhas जी। आपसे मैं सर एक सिंपल सा सवाल पूछना चाहूँगा, आपको क्या लगता है कि ये प्राइवेट स्कूल जितनी भी मनमानी कर रहे हैं, इसमें गवर्नमेंट की कितनी गलती है कि वक्त रहते उन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया?
देखिए, सारी गलती ही गवर्नमेंट की है। प्राइवेट स्कूल वालों को डर कोई रहा नहीं है, धड़ल्ले से वो अपना काम कर रहे हैं। अब डीसी मैम ने एक नंबर निकाला है कि उस नंबर पे कॉल करिए, शिकायत दर्ज कराइए। अब कितनों ने शिकायत दर्ज कराई और कितने की शिकायतों पे कार्रवाई हुई, अभी तक हमें ग्राउंड पे तो कुछ दिखा नहीं है। क्योंकि आए दिन आप जब मैं इंटरव्यू सुनता रहता हूँ, लोग रोते हैं, माएँ रोती हैं, पिता रोते हैं, बच्चों के लिए रोते हैं कि इतनी इतनी फीस है, हम दिहाड़ी लगाते हैं, दिहाड़ी धक्के वाले हैं, पाँच किताबें किसी टाइम पर हम पढ़ते होती है, आज पच्चीस किताबें हो गई हैं, जो किताबें पाँच सौ हज़ार में आनी है वो पाँच पाँच हज़ार में आती हैं। तो ये किसकी नालायकी है? सारी नालायकी सरकार की है, प्रशासन की भी कम नालायकी है। प्रशासन को पावर कौन सरकार ही देती है ना कि सीज़ कर दीजिए उन स्कूलों को जिन्होंने इसको धंधा बना के रखा है और जो बच्चों को लूट रहे हैं, सीज़ करिए। अगर ऐसी बात होती है नाइन्टी परसेंट स्कूल आज ही सीज़ हो जाते हैं, लेकिन उनको पावरें कौन देगा? सिर्फ बोला जाता, किया कुछ नहीं जाता। ये सिर्फ बोलने वाली सरकार है, कर कुछ नहीं रही।
देखा जाए तो काफ़ी सारे ऐसे इंस्टीट्यूशंस हैं जिनके खिलाफ ऑलरेडी शिकायतें दर्ज हो चुकी हैं, लेकिन फिर भी अगर कश्मीर डिवीज़न की बात की जाए वहाँ पर कुछ स्कूलों को समन किया गया है, लेकिन जम्मू डिवीज़न में हमें ऐसा कुछ अभी तक देखने को नहीं मिला।
देखिए, इसका मैं यही रीज़न बताना चाहता हूँ कि कश्मीर में अगर कुछ लोगों को किया है तो वो वहाँ की जनता का भी है, क्योंकि वहाँ की जनता जो है एक होकर हल्ला बोल कर देती है। हमारी जनता सोचती रहती है क्या करें, बाहर निकलें नहीं निकलें, बाहर निकलेंगे तो स्कूल वाले बच्चों को परेशान करेंगे, ये तरह तरह की बातें चलती हैं। लेकिन मैं कहना चाहता हूँ, सरकार तो उसको बाहर निकलने की ज़रूरत नहीं है, उसको सिर्फ एक आर्डर ही पास करना है। अगर एलजी साहब का आर्डर आ जाए शाम तक मुझे रिपोर्ट चाहिए कौन कौन से स्कूल हैं जो स्कूल की मतलब कि स्कूल को एक धंधा बना चुके हैं, जो बिजनेस बना चुके हैं और जो बच्चों को लूट रहे हैं, मुझे रिकॉर्ड चाहिए। रिकॉर्ड शाम को डायरेक्टर शाम को रिकॉर्ड दे देगा पूरा। अगर डायरेक्टर के ऊपर आर्डर आया हो, जब डायरेक्टर को कहा ही नहीं कहता कि खाना पूर्ति करनी है तो खाना पूर्ति करेगा। अब डायरेक्टर को कह दिया जाए कि हाँ जी ये आर्डर आ गया, पचास स्कूल हैं, ये पचास स्कूल कल की डेट में सीज होने चाहिए, क्या सीज नहीं होते?
होते हैं, लेकिन सरकार करना चाहे तो होगा ना। सरकार कर ही नहीं रही तो क्या करे? उन्होंने तो माँ बाप को लुटने पे मजबूर कर रखा है।
सर, अगर देखा जाए तो प्राइवेट स्कूल्स की इस मनमर्जियों से काफ़ी ज़्यादा लोग परेशान हैं, तो क्या गवर्नमेंट को ये नहीं चाहिए था कि हमारे गवर्नमेंट स्कूल्स के इंफ्रास्ट्रक्चर को ही इतना मजबूत कर दे कि प्राइवेट स्कूल्स में जाने की ज़रूरत ही ना पड़े?
देखिए, मेरी बात सुनिए, आपने इंफ्रास्ट्रक्चर क्या देखना, आप सब देखते हैं, सरकारी स्कूलों को आप देखते हो, लेकिन बातें बड़ी बड़ी करते हैं, डींगे बहुत बहुत मारते हैं। मैं जब दिल्ली में इनका भाषण सुनता हूँ तो ऐसा लगता है कि सरकारी स्कूल तो आप सोच ही नहीं सकते। आप स्मार्ट सिटी की बात करते हो, मानो कि जम्मू में जैसे बुलेट ट्रेन चल पड़ी हो, चल क्या पड़ी हो, हमारे एमपी साहब हैं बड़े भाई युगल किशोर जी ने तो चला भी दी थी पार्लियामेंट में ट्रेन वो वाली, लेकिन दिखी नहीं। मतलब कि बोलते कैसे हैं वहाँ वहाँ पे दिल्ली में पता नहीं इन्होंने क्या बताया हुआ है। ये क्या करते हैं, जो दिल्ली से बड़े बड़े लोग आते हैं उनको कश्मीर की वादियों में, जम्मू की वादियों में ले जाते हैं, वहाँ पे घुमाते हैं, रियलिटी नहीं दिखाते हैं। उनको पहाड़ियाँ दिखाएंगे, नेचर दिखाएंगे, क्योंकि जन्नत तो है, बस जन्नत का नज़ारा दिखाएंगे, वहीं से जहाज़ में चढ़ाएंगे, भेज देंगे। वो तो कहेंगे वाह बहुत बहुत डेवलपमेंट हो गई है, बहुत डेवलपमेंट हो गई है, उनको बस दिखा के भेज देते हैं। लेकिन रियलिटी में कोई यहाँ पे आके सड़कों पे घूमे, कोई प्रेस क्लब में आए, कोई हरि सिंह पार्क के बाहर जाए, कोई पीडब्ल्यूडी दफ्तर के बाहर जाए, कोई पीएचई के दफ्तर के बाहर जाए, पता चल जाएगा कितनी तरक्की इन्होंने की है। कोई यहाँ पे आए तो देखे माँ बाप रोज रो रहे होते हैं, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे ये पहुँचने नहीं देते। और आज की डेट में कश्मीरी बेचारे यहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहे थे, 144 लगा दी, प्रेस क्लब में भी 144 लगा दी है। ये है जम्मू कश्मीर की तरक्की, इसको तरक्की कहते हैं। ये सिर्फ झूठ बोलते हैं और सिर्फ बोलते ही बोलते हैं, करते कुछ नहीं है। अगर स्कूलों पे इनकी नकेल कसी होती, स्कूल सीज हुए होते आज की डेट में 50, तो ये सब लाइन पे आ जाते। डॉक्टर की तरह पर्ची नहीं काट के देते थे कि गुप्ता बुक सेलर के पास जाना, शर्मा बुक सेलर के पास जाना, उसके पास जाना, वहाँ पे ही जाना जहाँ पे हमने कहा है वहीं पे जाना। ये जो डॉक्टरों वाली पर्ची काट के देते हैं ना स्कूल, ये काम बंद हो चुका था। और जो जो 500 की चीज़ ये बेचते हैं ना 2000 में, वो भी काम बंद हो चुका था और माँ बाप का बर्डन कम होता। लेकिन ये सब नहीं होता है क्योंकि सरकार मूक दर्शक बनी है और सारा कसूर ही सरकार का है। मैं तो प्रशासन का भी कसूर नहीं दूंगा।
चलिए सर, बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद है Satveer Singh Manhas, जिन्होंने मुख्तलिफ मसाइल को लेकर हमारे साथ बातचीत की, ख़ास तौर पर प्राइवेट स्कूल्स और इंस्टीट्यूशन को लेकर। आपकी क्या राय है अभी कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए आप बने रहें Indian Tribune news 24/7 के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।